Hello everyone, welcome back to GK Acer. आज हम लेके आए हैं आपके लिए बहुत ही important topic exam point of view से, ये है फाइव ईयर प्लान्स। तो आपने देखा यहाँ पे, आप जानते हैं अगर आप कोई भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, Five Year Plan से पक्का क्वेश्चन आता ही आता है। तो हम आपके लिए लाए हैं यहाँ पे सारे क्वेश्चंस। इस वीडियो को देखने के बाद आपको कुछ भी एक्स्ट्रा पढ़ने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। हमने यहाँ पे पूरे क्वेश्चंस को इंक्लूड कर दिया है जो भी एग्ज़ाम में पूछे जा सकते हैं, और इनको हम आपको कैसे याद रखना है वो भी हम आगे आपको ट्रिक्स के तरीके से बताएंगे। इससे आप ये सारे क्वेश्चंस को बहुत ही अच्छे से और इजीली याद कर पाएंगे। तो चलिए बिना लेट किए हम स्टार्ट करते हैं। पहले हम बताएंगे आपको कि ये है क्या, ठीक है, ये फाइव ईयर प्लान्स होता क्यों है, इसे करवाता कौन है, रिस्पॉन्सिबल कौन है, इसके मेंबर्स कौन होते हैं, चेयरमैन कौन होता है। तो पहले हम बेसिक्स को समझते हैं, फिर हम आपको Important MCQs की तरफ ले चलते हैं। तो देखिए, the Planning Commission of India was an non-constitutional and non-statutory body which was responsible to formulate India's five-year plans for social and economic development in India. तो Planning Commission एक कमीशन थी, ठीक है, जो कि एक नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल और नॉन स्टैट्यूटरी बॉडी थी जो बनाती थी फाइव ईयर प्लान्स को, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि Five Year Plan कौन बनाते थे, तो ये Planning Commission बनाती थी और ये एक नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल और नॉन स्टैट्यूटरी बॉडी थी। तो आजकल के एग्जाम में क्या हो रहा है कि आपसे दो तीन स्टेटमेंट देके पूछा जाता है कि if both are correct, है ना, one two three are correct, one only one is correct, इस टाइप के क्वेश्चंस आजकल एग्जाम में बहुत आ रहे हैं। तो अगर आपसे दे दिया जाए ऑप्शन यानी कि क्वेश्चन में कि Planning Commission is a constitutional body, first question है ये। सेकेंड है कि Planning Commission is a non statutory body, और आपसे पूछा जाए इनमें से कौन सा सही है, तो आपको ध्यान देना है यहाँ पे कि ओनली सेकेंड ऑप्शन जो होगा वो आपका करेक्ट होगा, क्योंकि पहला क्या है, नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बिल्कुल नहीं है। तो इस तरीके से आपको ऐसे क्वेश्चंस को पढ़ना है। तो गाइज़ मैं आपको ऐसे क्वेश्चन के फॉर्मेट में इसलिए बता रही हूँ कि जब मैं आपको ऐसे बताती हूँ तो इस तरीके से आप इसे याद रख सकते हैं कि ओके, इस तरीके से आपको डिफ्रेंशिएट करना है। तो I hope मैंने आपको ये टॉपिक का ये जो पॉइंट है ये क्लियर किया है। नेक्स्ट देखिए, इसे स्टैब्लिश किया गया था Planning Commission को 1950 में अंडर द आर्टिकल 39, जो कि आता है under directive principles of state policy के अंदर। तो आपको ये आर्टिकल भी याद रखना है, Five Year Plan से रिलेटेड 39 आर्टिकल है, ठीक है। और इसके चेयरमैन कौन होते हैं, जो प्राइम मिनिस्टर होते हैं इंडिया के, वो इसके एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होते हैं Planning Commission के। नेक्स्ट देखिए, the apex body gives final approval to five year plan in India. तो एक बॉडी जो इसे फाइनल अप्रूवल देती है, इस Five Year Plan को जो Planning Commission बनाता है, इसको फाइनल अप्रूवल देने का काम करती है नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल, करती थी, अब तो ये बंद हो गया है Planning Commission, अब आ गया है NITI Aayog, ठीक है। तो नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल थी जो इसे अप्रूव करती थी, इसे स्टैब्लिश किया गया था इन द ईयर 1952।
तो आई होप ये क्लियर है आपको। और नेक्स्ट देखिए, इसके बाद क्या हुआ, NITI Aayog आ गई, Planning Commission को हटा दिया गया, उसको हटा के इसे NITI Aayog को स्टैब्लिश किया। तो इसे स्टैब्लिश किया गया था इन द ईयर 2015, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, तो ये जो फाइव ईयर प्लान्स होते हैं वो सेंट्रल प्लान्स होते हैं। तो Planning Commission को 1950 में बनाया गया, ठीक है, और five year plan, first five year plan जो है इसे बनाया गया फ्रॉम 1951 टू 56 में। तो ये था। इसके बाद जो लास्ट यानी कि ट्वेल्थ Five Year Plan था वो हमारा लास्ट Five Year Plan था, जिसका ड्यूरेशन था फ्रॉम 2012 टू 2017। तो ये चला था under the leadership of Manmohan Singh. तो ये था लास्ट वाला Five Year Plan. तो आप देख सकते हैं it was the last five year plan because NITI Aayog replaced it with the Planning Commission. तो Planning Commission को रिप्लेस करके यहाँ पे NITI Aayog आ चुकी थी, ठीक है। तो इसका मेन थीम क्या था Planning Commission का? Faster, more inclusive and sustainable growth, ये इसका थीम था। तो एग्जाम में थीम अगर पूछा जाए तो ये आपको याद रखना है। इसका जो टारगेट ग्रोथ रेट था ये 8% ये इनका टारगेट रखते थे, ठीक है। तो ये थे हमारे सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। हमने आपको यहाँ पे मैक्सिमम सारे क्वेश्चंस को यहाँ पे डिस्कस किया है। लास्ट में आपके क्वेश्चंस भी हैं इंपॉर्टेंट, जो आपके टेस्ट हो, टेस्ट क्वेश्चंस होते हैं, वहाँ पे हम आपको ये क्वेश्चन ज़रूर पूछेंगे, तो इन सबको अच्छे से याद रखिए। चलिए, तो देखिए हमारा पहला क्वेश्चन हम अब एमसीक्यू फॉर्मेट में स्टार्ट कर रहे हैं। When was the Planning Commission setup? अब बताइए, बहुत ईजी है, मैंने आपको बता दिया। तो अगर आप जानते हैं तो खुद ही टिक करिएगा, ठीक है। 1950 में इसे सेटअप कर दिया गया था, हमने अभी पढ़ा था Planning Commission 1950 में आया। और फर्स्ट Five Year Plan जो है, है ना, इसे बनाया गया था 1951 टू 56 के लिए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे on the recommendation of advisory planning board under the chairmanship of K C Neogy ये बनाया गया था। इसके फर्स्ट चेयरमैन कौन थे? जवाहरलाल नेहरू। तो देखिए जवाहरलाल नेहरू उस टाइम के प्राइम मिनिस्टर थे और हमने प्रीवियस स्लाइड में पढ़ा कि जो प्राइम मिनिस्टर होते हैं वही उसके चेयरमैन होते हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट चेयरमैन बन जाते हैं जवाहरलाल नेहरू और फर्स्ट डेप्यूटी चेयरमैन थे यहाँ के गुलजारी लाल नंदा, ठीक है। तो ये थे यहाँ के फर्स्ट डेप्यूटी चेयरमैन। अगला question, who implemented the first five year plan? तो फर्स्ट Five Year Plan को किसने इम्प्लीमेंट किया? ये इम्प्लीमेंट किया गया by prime minister of India उस टाइम के जवाहरलाल नेहरू। और देखिए बहुत बार क्वेश्चन ऐसा पूछा जाता है कि Five Year Plan जो था किसके ऊपर बेस्ड था, तो ये बेस्ड था ऑन हैरोड डोमार मॉडल, ठीक है। तो आपसे ऐसे अगर डायरेक्ट पूछा जाए, और ऐसे भी पूछा जा सकता है कि हैरोड डोमार मॉडल किस Five Year Plan में यूज़ किया गया है, तो ये यूज़ किया गया है in the first five year plan. तो आई होप आपको क्लियर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what was on top priority in the first five year plan. तो जो फर्स्ट five Year Plan था उसकी टॉप प्रायोरिटी क्या थी? अच्छा गाइज देखिए, एक्चुअल में क्या था कि हर five Year Plan में एक पर्टिकुलर गोल था, यानी कि एक फोकस्ड गोल था। जैसे कि फर्स्ट five Year Plan में था एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर के ऊपर इन्होंने फोकस किया था। सेकेंड five Year Plan में इन्होंने इंडस्ट्री के ऊपर फोकस किया था। तो ऐसे ही हर ईयर के जो प्लान थे, हर five Year Plan, उसमें एक एक पर्टिकुलर इन्होंने गोल बनाया था। तो आपसे यहाँ पे यही पूछा जा रहा है। तो देखिए यहाँ पे हमने आपको बताया ना अभी, एग्रीकल्चर था इनका main focus in the first five year plan. तो हमने आपके लिए सारे ट्वेल्व जो five Year Plan है उसका सारा क्या क्या गोल था, मेन मेन गोल्स, लास्ट जो स्लाइड है वहाँ पे हमने इंक्लूड किया है। और साथ में आपके लिए वहाँ पे ये भी इंक्लूड किया है कि फर्स्ट five Year Plan में क्या क्या चीज़ थी जो बहुत इंपॉर्टेंट थी, सेकंड में क्या क्या इंपॉर्टेंट थी। ऐसे हमने पूरा एक प्रॉपर टेबल बनाया है, आपको वीडियो के एंड में वो मिल जाएगा। तो इसको पढ़ने के बाद हम उसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो देखिए फर्स्ट five Year Plan का क्या था ड्यूरेशन, 1951 टू 56, हमने ऑलरेडी पढ़ा। ये बेस्ड था ऑन हैरोड डोमार मॉडल, हमने अभी पढ़ा इसे। इसके बाद इकोनॉमिस्ट के एन राज जो थे ये कहलाए गए थे आर्किटेक्ट ऑफ दिस प्लान, ठीक है। तो इन्हें आर्किटेक्ट ऑफ दिस प्लान कहा गया था। Next question, which of the following person drafted the second five year plan. Most repeated question of every exam ये है। सीजीएल के जो मैक्सिमम हर ईयर ये क्वेश्चन आता ही आता है। तो देखिए सेकेंड five Year Plan जो था वो किसके, किस पर्सन ने ड्राफ्ट किया था ये आपको बताना है। तो ये ड्राफ्ट किया गया था बाई पी सी महालनोबिस, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूरे वीडियो का ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए ये जो प्लान था सेकेंड ईयर प्लान, ये किसके ऊपर बेस्ड था, इंडस्ट्रियल एंड ट्रांसप्लो-, ट्रांसपोर्ट प्लान था ये। In contrast to the primary plan which was called the agriculture and irrigation plan. तो जो फर्स्ट ईयर का प्लान क्या था, एग्रीकल्चर, और सेकेंड ईयर का जो प्लान था ये था इंडस्ट्री एंड ट्रांसपोर्ट प्लान। तो ये था हमारा second year, second five year plan. Next चलते हैं, what was the duration of second five year plan. तो ड्यूरेशन क्या था सेकेंड five Year Plan का, तो इसका ड्यूरेशन था 1956 टू 61। पहला क्या था फर्स्ट ईयर का प्लान, ओके वन मिनट, 1951 टू 56 था। नेक्स्ट वाला आता है 56 टू 61। तो ये था हमारा सेकेंड five Year Plan. तो हमने अभी ऑलरेडी पढ़ा ना, बेस्ड ऑन mahalnobis model था ये। और ये किसके ऊपर फोकस कर रहा था, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट की तरफ फोकस कर रहा था। तो जो फर्स्ट और सेकेंड five Year Plan है ये बहुत ही बार पूछे जाते हैं एग्जाम में। पहला तो आपको ये पता होना चाहिए कि एग्रीकल्चर के ऊपर था, सेकेंड वाला इंडस्ट्री के ऊपर था। तो इस तरीके से आपको याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, during which five year plan did India opt for a mixed economy.
मिक्स्ड इकोनॉमी इंडिया ने किस Five Year Plan में यहाँ पे ऑप्ट किया था? तो इन्होंने इसे ऑप्ट किया था in the second five year plan, जो कि हमने ऑलरेडी पढ़ा, five nineteen fifty six to sixty one का जो टाइम था वो था सेकेंड Five Year Plan. तो देखिए यहाँ पे five steel plants including Durgapur steel plant, Jamshedpur steel plant as well as Bhilai were set up as per second five year plan. तो यहाँ पे पांच स्टील प्लांट्स जो हैं उसे स्टैब्लिश किया गया था, इसीलिए यहाँ पे इसे मिक्स्ड इकोनॉमी कहा जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which five year plan propose to make India a self reliant and self generating economy. तो किस Five Year Plan ने कहा कि इंडिया को सेल्फ रिलायंट और सेल्फ जनरेटिंग बनाना है? तो ये कहा गया था in third five year plan. तो देखिए यही चीज़ लिखी हुई है यहाँ पे। तो यहाँ पे इन्होंने एक्सपेक्ट किया था कि इनका जो ग्रोथ होगा टारगेट वो इन्होंने 5.6% रखा था, बट इनकी जो एक्चुअल ग्रोथ हुई थी इस वाले Five Year Plan में ये थी 2.8। तो ये एक तरीके का फेलियर था। तो इसके बाद जो है इसे शिफ्ट करके फ्रॉम डेवलपमेंट इसे बोल दिया गया डिफेंस एंड डेवलपमेंट, ठीक है। तो देखिए इसका टाइम पीरियड है 61 टू 66, तो हर फाइव फाइव ईयर के स्पैन में ये हो रहा था। इसको ऑल्सो क्या कहा जाता है, गडगिल योजना, ठीक है। तो गडगिल योजना कहा जाता है इसे, क्योंकि उस टाइम पे ये जो थे गडगिल जो हैं ये उस टाइम के डेप्यूटी चेयरमैन थे Planning Commission के। तो ये था हमारा third five year plan. Guys अगर कोई भी क्वेरी है इसमें तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, और अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है, ये कंटेंट अच्छा लग रहा है तो ज़रूर लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको आगे आगे ऐसे क्वेश्चन और, और ऐसे ही टॉपिक्स के ऊपर वीडियोस मिलते ही रहेंगे, ठीक है। तो देखिए हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। In which five year plan the objective of growth with stability and progressive achievement of self reliance was set, ठीक है। तो ग्रोथ विथ स्टेबिलिटी अगर आपसे पूछा जाए किस Five Year Plan में था, तो ये था in the fourth five year plan, ठीक है। तो ये था फ्रॉम 1969 टू 1974। इसे कहा जाता है अशोक रुद्रा मेनन मॉडल। और इस टाइम पे ही गरीबी हटाओ का ये जो स्लोगन है ये दिया गया था, ठीक है। तो आपको ये अच्छे से याद रखना है। यहाँ पे अगर पूछा जाए कि गरीबी हटाओ स्लोगन किस Five Year Plan में दी गई है, तो ये दी गई थी in the fourth five year plan. तो देखिए हमने जो है फोर जो है फोर Five Year Plans को डिस्कस कर लिया है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन क्या है, under which five year plan blue revolution was started. तो ब्लू रेवोल्यूशन कहाँ पे था, किस Five Year Plan में कहा करा गया था, तो ये किया गया था in the seventh five year plan. तो देखिए the blue revolution was first launched in India as the Neeli Kranti mission during seventh five year plan, जो था फ्रॉम 1985 टू 1990 के टाइम का। उस टाइम पे ब्लू रेवोल्यूशन हुआ था। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सेवेंथ Five Year Plan में हुआ था ब्लू रेवोल्यूशन। तो इसके अलावा और बहुत सारे रेवोल्यूशन हैं एग्रीकल्चर सेक्टर में, हम उनको डिस्कस कर लेते हैं। एग्जाम में ये भी पूछे जाते हैं आपसे।
तो देखिए रेड रेवोल्यूशन जो होता है मीट और पाउल्ट्री के सेक्शन में होता है। पिंक रिवोल्यूशन जो है ऑनियन, फार्मास्यूटिकल और प्रॉन प्रोडक्शन के ऊपर इस सेक्टर में है ये पिंक रेवोल्यूशन। देखिए जो कलर है ना उसी से रिलेटेड है, आपको ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। रेड मीट है, पिंक ऑनियन, तो इस तरीके से आप याद रखिए। वाइट रेवोल्यूशन बताइए क्या हो सकता है, मिल्क प्रोडक्शन, ठीक है। येलो क्या है, तो येलो जो है ऑयल होता है, ऑयल का कलर येलो, उसी तरीके से ऑयल सीड्स हैं उसके प्रोडक्शन के ऊपर जो है येलो रेवोल्यूशन करा गया था। ग्रीन रेवोल्यूशन किसके लिए किया गया था, फूड ग्रेन प्रोडक्शन के लिए किया गया था। गोल्डन रेवोल्यूशन किया गया था हॉर्टिकल्चर और हनी प्रोडक्शन के लिए। और गोल्डन फाइबर रिवोल्यूशन जो है जूट प्रोडक्शन के लिए किया गया था। तो एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन यहाँ से आते हैं कि गोल्डन फाइबर रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड है, तो ये रिलेटेड है टू जूट प्रोडक्शन। और गोल्डन रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड है, ये रिलेटेड है टू हनी एंड हॉर्टिकल्चर। तो आपको इस तरीके से ये सारे रेवोल्यूशन को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the eleventh five year plan ended in the year, तो ये कब तक चला आपको ये बताना है। तो ये जो इलेवेंथ Five Year Plan था ये एंड हुआ था 2012 में। तो हमने पढ़ा कि जो लास्ट वाला जो प्लानिंग था, Planning Commission का Five Year Plan, ये 2012 से 2017 तक चला, ठीक है। तो इसके पहले वाला था इलेवेंथ, ये कब ख़त्म हुआ होगा, 2012 में ही ख़त्म हुआ होगा, आपको ऐसे याद रखना है, ठीक है। तो इसने किसके ऊपर फोकस किया था, इलेवेंथ Five Year Plan, ये इंक्लूसिव ग्रोथ के ऊपर फोकस कर रहा था और यहाँ पे ग्रोथ रेट जो थी 8% थी। Next, in which five year plan was Jawahar Rozgar Yojana launched, तो जवाहर रोजगार योजना लॉन्च की गई थी in the seventh five year plan. तो देखिए इसे लॉन्च किया गया था बाई राजीव गांधी गवर्नमेंट। तो उस टाइम पे प्राइम मिनिस्टर जो थे राजीव गांधी थे, तो उन्होंने इसे लॉन्च किया था। Next, the basic objective of fifth five year plan was, तो फिफ्थ Five Year Plan जो था उसका बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या था, तो इसका बेसिक ऑब्जेक्टिव जो था ये था पॉवर्टी रिमूवल। तो ये था फ्रॉम 1974 टू 1978। इसने फोकस किया ऑन गरीबी हटाओ, employment, justice, agriculture production and defence. और इसे जो है इस प्लान को टर्मिनेट कर दिया गया था इन 1978 बाय the newly elected government, ठीक है। Next, in which in India which of the following five year plan was launched with a focus of sustainable growth. तो सस्टेनेबल ग्रोथ के लिए कौन सी Five Year Plan बनाई गई थी, तो ये बनाई गई थी ट्वेल्थ Five Year Plan. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टिक कर लीजिए।
सस्टेनेबल ग्रोथ को फोकस किया था in the twelfth five year plan, और ये हमारी लास्ट five Year Plan भी थी। तो इसका जो थीम था ये था fast, faster, more inclusive and sustainable growth. Target rate थी इसकी 8% हमेशा की तरह। और ये जो थी अंडर किसके थी गवर्नमेंट? मनमोहन सिंह गवर्नमेंट। तो इसके बाद ही नरेंद्र मोदी पीएम बने थे और उसके बाद ही उन्होंने Planning Commission को डिसॉल्व करके NITI Aayog को बनाया था। तो लास्ट जो था ये वाला था 2012 से लेके 17 वाला, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, Khadi and village industry commission was established in which five year plan. तो खादी एंड विलेज इंडस्ट्री जो है इसे स्टैब्लिश किया गया है in the second five year plan. तो एक ये क्या है, ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, 1957 में इसे बनाया गया था, ठीक है। Next question, the annual plan described a plan as plan holiday were implemented during. तो एक एनुअल प्लान बनाई गई थी। तो ये जो है इस टाइम पे कोई Five Year Plan नहीं थी, एक थ्री ईयर की एक एनुअल प्लान बनाई गई थी जिसे हम कहते हैं प्लान हॉलीडे। तो इसे किस ईयर में किया गया था ये आपको बताना है। तो देखिए इसे 1966 से लेके 69 तक का जो पीरियड था उसे हम प्लान हॉलीडे कहते हैं। तो क्यों नहीं बनाई गई थी Five Year Plan उस टाइम पे और क्यों ये प्लान हॉलीडे बनाई गई? क्योंकि उस टाइम पे इंडो पाकिस्तान वार था, उसके बाद इन्फ्लेशन और सीवियर ड्रॉट था, जिसकी वजह से यहाँ पे ये एनुअल प्लान को रखा गया था। नेक्स्ट है, what was brought in place of the Planning Commission in 2014। तो देखिए 2014 में Planning Commission को डिसॉल्व करके क्या बना दिया गया, ये बनाया गया यहाँ पे NITI Aayog को। तो NITI Aayog अब क्या करती है, ये एक थिंक टैंक है that brought in place after the election of Modi government in 2014। तो नरेंद्र मोदी के इलेक्ट होने के बाद इन्होंने Planning Commission को हटा करके NITI Aayog को स्टैब्लिश किया। तो अब पढ़ ही रहे हैं तो बताइए NITI Aayog का फुल फॉर्म क्या है। देखिए national institute for transforming India इसका फुल फॉर्म है। नेक्स्ट, तो गाइज़ ये थे हमारे सारे Important MCQs जो भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट थे, हमने यहाँ पे सारे आपको बता दिए हैं। अब हम कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं उनको पढ़ लेते हैं। तो देखिए फर्स्ट Five Year Plan कब तक था हमने आपको बताया हुआ है, जस्ट एक रिवीजन है ये। तो 1951 से 56 तक के था ये। Five Year Plan को किस जगह से लाया गया है, किस कंट्री से हमने बोरो किया है Five Year Plan का आइडिया? हमने यूएसएसआर यानी कि रशिया के कॉन्स्टिट्यूशन से इसे बोरो किया है। Father of Indian economic planning किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है एम विश्वेश्वरैया को। नेक्स्ट है चेयरमैन ऑफ NITI Aayog कौन है? तो अभी क्योंकि जो पीएम होता है वही यहाँ पे चेयरमैन होते हैं, तो अभी नरेंद्र मोदी पीएम है तो यही अभी चेयरमैन है NITI Aayog के। वाइस चेयरमैन कौन है NITI Aayog के? तो ये है सुमन बेरी। सीईओ कौन है NITI Aayog के? ये है अमिताभ कांत। नेक्स्ट है NITI Aayog का हेडक्वार्टर कहाँ है? ये दिल्ली में है, न्यू दिल्ली में। तो ट्वेल्थ ईयर प्लान जो था उसका पीरियड क्या था? 2012 से लेके 2017 इसका टाइम पीरियड था।
इसके बाद very important question, last deputy chairman कौन थे Planning Commission के, है ना। तो जो लास्ट वाला जो था ये वाला, उस टाइम पे डेप्यूटी चेयरमैन कौन थे ये आपको बताना है इस टाइम पे। तो ये थे मोंटेक अहलूवालिया। तो ये है most important questions from this topic. तो गाइज देखिए, जैसे हमने आपको बताया, हम आपको एक टैबुलर फॉर्मेट देंगे जहाँ पे हम आपको एक साथ सब बताएंगे। फर्स्ट Five Year Plan जो है 1951 से लेके 1956 के बीच में था। इसका मेन ऑब्जेक्टिव हमने पढ़ा एग्रीकल्चर के ऊपर था, ये फोकस कर रहा था। सेकेंड Five Year Plan किसके ऊपर फोकस कर रहा था, ये इंडस्ट्री के ऊपर फोकस कर रहा था। यहाँ पे इसका टाइम पीरियड है 56 टू 61। मैक्सिमम टाइम पीरियड आपसे नहीं पूछा जाएगा, बट ये जो ऑब्जेक्टिव्स हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, तो आपको ये पढ़ लेना है, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पे पहले एग्रीकल्चर, यहाँ पे industry. Third five year plan में सेल्फ सफिशिएंसी की बात की गई थी, तो यहाँ पे एस लिख लीजिए। फोर्थ Five Year Plan में सस्टेनेबल ग्रोथ की बात की गई थी। फिफ्थ Five Year Plan में पॉवर्टी को हटाने की बात की गई थी। सिक्स्थ Five Year Plan में इम्प्रूवमेंट ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर की बात की गई थी, बोथ एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री की जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको इम्प्रूव करने की बात की गई थी। सेवेंथ Five Year Plan में मॉडर्नाइजेशन की बात की गई। एट्थ Five Year Plan में ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट की बात की गई थी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है Five Year Plan में यहाँ पे रूरल डेवलपमेंट की बात की गई। टेंथ में increase in investment. Eleventh five year plan में यहाँ पे ओवरऑल डेवलपमेंट ऑफ पीपल की बात की गई और ट्वेल्थ Five Year Plan में यहाँ पे सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात की गई। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ट्वेल्थ Five Year Plan. इसके साथ आपको ये भी पता होना चाहिए कि जब ये सब प्लानिंग हो रही थी Planning Commission के द्वारा, तो उस टाइम पे पीएम कौन-कौन थे ये आपको पता होना चाहिए। जो हमने इंपॉर्टेंट है वहाँ यहाँ पे इंक्लूड कर दिया है। तो देखिए फर्स्ट टाइम, फर्स्ट जो Planning Commission की फर्स्ट Five Year Plan थी उस टाइम नेह-, नेहरू थे, जवाहरलाल नेहरू पीएम थे। नेक्स्ट फोर्थ ईयर प्लान के टाइम पे इंदिरा गांधी पीएम थी। सेवेंथ Five Year Plan के टाइम पे राजीव गांधी थे। एट्थ के टाइम पे पीवी नरसिम्हन राव थे। नाइन्थ के टाइम पे अटल बिहारी वाजपेयी थे और इलेवेंथ के टाइम में मनमोहन सिंह थे। लास्ट वाले में भी मनमोहन सिंह थे। तो ये जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट पीएम्स हैं जो आपको याद रखने हैं। डायरेक्टली एग्जाम में पूछा जाएगा आपसे कि सेवेंथ ईयर जो प्लान था फाइव ईयर वाला उसमें कौन थे पीएम, तो आपको डायरेक्टली आंसर पता होना चाहिए राजीव गांधी उस टाइम पे पीएम थे। तो इस टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो गाइज देखिए फर्स्ट ईयर प्लान में क्या-क्या चीज़ इंपॉर्टेंट थी हम उनको डिस्कस कर लेते हैं। एग्रीकल्चर डेवलपमेंट की बात की गई थी, आईआईटीज़ को बनाया गया था, हीराकुंड डैम, भाखड़ा नंगल डैम और उसके अलावा दामोदर डैम को यहाँ पे कंस्ट्रक्ट किया गया था। सेकेंड Five Year Plan में यहाँ पे इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट की बात की गई, स्टील प्लांट्स को बनाया गया था, टीआईएफआर और एटॉमिक एनर्जी कमीशन को स्टार्ट किया गया था।
Third year five third five year plan में यहाँ पे पंचायत इलेक्शन स्टार्ट की गई थी। उस टाइम तक पंचायत इलेक्शंस नहीं थे, उसके बाद स्टार्ट हुए। सीमेंट और फर्टिलाइज़र की फैक्ट्रीज ओपन की गई। फोर्थ Five Year Plan में यहाँ पे ग्रीन रेवोल्यूशन हुआ, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद फोर्टीन बैंक्स को यहाँ पे नेशनलाइज कर दिया गया। नेक्स्ट है फिफ्थ Five Year Plan, यहाँ पे गरीबी हटाओ का स्लोगन आया। मिनिमम नीड प्राइस को यहाँ पे इंट्रोड्यूस कर दिया गया। नेक्स्ट है सिक्स्थ Five Year Plan, इस टाइम पे नाबार्ड को स्टैब्लिश किया गया, अगेन इंपॉर्टेंट। इसके बाद इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन हुई, फैमिली प्लानिंग यहाँ पे एक्सपेंड हुआ। नेक्स्ट है सेवेंथ Five Year Plan, यहाँ पे सेल्फ सस्टेन्ड इकोनॉमी की बात की गई। Eighth five year eighth five year plan में एलपीजी बिगिनिंग हुई। एलपीजी यानी कि लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, इसकी शुरुआत हुई। इसके अलावा इंडिया जो है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का एक मेंबर बना था। नाइन्थ Five Year Plan में सोशल इकोनॉमिक डेवलपमेंट की बात की गई। टेंथ वाले में पॉवर्टी को रिड्यूस की बात की गई। अगला है इलेवेंथ Five Year Plan, यहाँ पे डिस्टेंट एजुकेशन की बात की गई थी। यहाँ पे इंक्लूसिव ग्रोथ और हायर एजुकेशन को यहाँ पे बढ़ावा दिया गया था। जो eight to eighteen to twenty three years के लोग हैं उसके हायर एजुकेशन के ऊपर बढ़ावा दिया गया था in the eleventh five year plan. और जो ट्वेल्थ Five Year Plan था वहाँ पे सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात की गई, बहुत ही इंपॉर्टेंट है लास्ट वाला। तो गाइज़ ये थे हमारे सारे Important questions. चलिए हम आपको एक दो तीन क्वेश्चंस पूछते हैं, इनका जो आंसर्स है आप कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा। आपको बताना है थीम क्या था Five Year Plan का, ठीक है। इसके अलावा सेकेंड Five Year Plan जो था वो किसके बारे में बात कर रहा था ये आपको बताना है। इसके बाद आपको बताना है कि नाबार्ड का स्टेब्लिशमेंट किस Five Year Plan के बाद हुआ। ये हैं तीन Important questions जिनका आपको कमेंट सेक्शन में आंसर करना है। तो बस गाइज आज का यही था लास्ट स्लाइड। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया। हमने यहाँ पे सारे क्वेश्चंस को इंक्लूड करने की कोशिश की है, कोई भी क्वेश्चन हमने नहीं छोड़ा है। तो प्लीज़ वीडियो अगर अच्छा लगा हो लाइक करिए, शेयर करिए और ऐसे ही एग्ज़ाम रिलेटेड कंटेंट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। आगे आगे अच्छे अच्छे कंटेंट आगे बहुत मिलेंगे आपको। तो चलिए, हैव अ नाइस डे।